किसान भाईयों नमस्कार मैं जै प्रकास सिंग आपके देशी खेती जुगार चैनल में आप सभी का हर्दिक स्वागते हुआ मभिननन करता हूँ किसान भाईयों जैसा कि आप जानते हैं माया जमगड़ आया हूँ और यहां पर हमने कई चीज़ें ऐसी सूट की हैं जो कि किसानों के लिए एक तरीके से कहा जाए कि हमारे अतुल जी मिसाल है और जो इनकी हर्वेस्टिंग है जो इन्होंने खर्चा किया है जो जमीन थी कु अपने दिल से थन्यवाद देटें और सवासी देते हैं कि इन्हों ने इतनी अच्छी मेहिनत की है और सबसे बड़ी बात है क्ल तो रहे थे बस मक्रेंद करते हैं टो तो चलिया हम इसे बाद करते हैं और बताते हैं तो बताते हैं क्या इनका प्राफिट है क्या SIAMSshirts कर बहुत अच्छी आप पीछे देखिए मेरे बाड जो है बहुत अच्छी इनकी आई हुई है और कौन सा बी जिनों ने इस्तेमाल किया है चलिए हम मुलाते हैं आपको अतुल जी से चैनल देशी खेती जुगार में आपका स्वागत है सबसे पहले तो आप अपना परिचे दी इस आतुल जी मैंने देखा कि आपने यह लगाया हुआ है लगभग एक एकड़ मैं देख पा रहा हूं पूरा एरिया यह जो है एक एकड़ है और उधर भी थोड़ा बहुत लगा है ना तो यह मतलब दो एकड़ खेत में आपने वन फोर्ट छोड़ दिया है बाकी जो है लगाई आपने तो यह बताईए इसमें आपका कौन सा बीज लगाया सबसे पहली चीज़ कलस का बीज है तो आपको क्या लगता है अभी इसकी हर्वेस्टिंग सुरू की आपने तो कितनी साइज का आप तोड़ते हैं इसको थोड़ा दिखा यह साइज यह लगभग एक के दोता है कोई मकसद है अगर जितनी बड़ी डंठल हम रखेंगे इसकी जी उतना ही हरा बड़ा ज्यादा समय तक रहा है अच्छा मतलब इस डंठल का सबसे बड़ा फाइदा यह है रखने का कि जितना बड़ा रखेंगे उतनी देर में यह फल मुर जाएगा बहुत बढ़ लेके जाएगा इसको तोड़ देते हैं आमता और पर तोड़ देते हैं लेकिन आप मंडी ले जाते हैं तो इसको लंबा तोड़वा कर ले जाते हैं अच्छा यह एक चीज़ बताई आप अतुल जी जैसा कि मैं देख पा रहा हूं कि आपका यह खेट जो लगबग 1-299 कर लगा लेकिन ड्रिप नहीं है ड्रिप नहीं है लेकिन मेल्चिंग लगी है बिना ड्रिप के आपने खेती की है तो यह बताइए कि इस पर कोई फसल आपका प्रभावी तो हो रहा है यह नहीं हो रहा है यह नहीं लगाने से तो बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं लगाने से कोई बिसेश प्रभाव नहीं किसान भाईयों इस चीज़ को समझेगा कि हमारे अतुल जी बता रहे हैं कि अगर ड्रिप नहीं है आपके पास में तो भी आप मेल्चिंग पर खेती कर सकते हैं तुसर एक टेकनिकल आप बात सवाल आवा गया मेरे पास आपके लिए कि जैसे ये बेड़ दिख रहा है तो कदू रखिये सर आप ये बताईए कि यहां पे आप भीज अगर डालेंगे कदू के लिए तो कहां डालेंगे जिससे कि उसको ड्यूटिंस बैलू भी मिले और पान के लिए जो मारा एरिया फालतू है अचा नमी जादा टाइम तक जो है रुख जाती आम तो पे खुले में पानी देते हैं चली जाती है और ऐसे डिप में रहेगा तो पानी उसको जितनी जरुवत है वो होल्ड करता है फिर भी इसमें कितने दिन में आप पानी कि सिचाई क खर्चे आधा हो जाता है अगर दिखा जै अगर हम बेट बनाते हैं अचा पैदावार पे भी कोई फर्क पड़ता है बेट से बहुत पड़ता है चुकि जब बेट में खास नहीं उपाएगी हाँ नमी बनी रहेगी हाँ क्योंकि कोई भी निट्रिंस होता है वो बीने नमी क्या काम नहीं करता है जी जी तो सर आपने कब लगाया था इसका इसको हमने फरवरी लास्ट में आपने लगा दिया था फाल आपका कब से तूटना सुरू हो गया मतलब आपका कुल मिला के 40-42 दिन में फाल इसका तूटना सुरू हो गया तो सर अभी जो डेड़ हेकर का एरिया है इसमें कितना आपका हर्वेस्टिंग हो जाता है डेली इसमें चार से पांच कुंटल अभी क्या रेट जा रहा है सर इसका बारा से चौदा बारा से चौद मतलब अगर चलिए हम आठ का इंड़ेघिन निकालते हैं मानलीज आए निए निकालते हैं कनों कि जो अक्डश की कर सकते हैं हाँ 40-45 दिन तो मतलब अगर चलिए है माट की इसाब से मिमानते तो पांच कुंटल आपके इसाब से पांच कुंटल एक एकड़ में परड़े निकल रहा है ना तो आट पंचे 40 मतलब 4000 परड़े 45 दिन की फसल है किसान भाईयों अंदाज लगाईए का कितना होता है आप हिसा सब्सक्राइन मिए आपको देख पारा हूं कि यह बहुत अच्छी है इसमें क्या क्या कुछ आपने नया किया है क्या कुछ नया किया किया है जी कि हमद ka तक आखार तो मतलब आपका कहने का मतलब यह कि आगे भाविस में आप कम बीज लगाना है ज्यादा उत्पादन लेना है और ठीजी कटिंग करना है क्यों थोड़ी सी मेहनत अगर आप करते हैं तो आपको रिजल्ट जो है बढ़िया मिल जाएगा बहुत बढ़िया है और सबसे बढ़ी चीज है कि अगर किसान भाई हमारे थोड़ी सी मेहनत थोड स्प्राइब जरूर कर लें मैं आपको ऐसी ही जानकारी जो है देता रहूँगा खेती किसानी के बारे में और फिर मिलेंगे आपको अच्छी वीडियो को साथ नमस्कार जैजवान जैकिसान